कौ अई डोस्तों। स्वागवत आपके पस्निद दिजिए चैनल जी के वाय वुँभार जैनें दोस्तों। उर्षी हतमें भुखम के पार्टों में व्यापता।aison, सवागवसद दोस्तो निゲल हुआ हु function 375 भुखम का येस कारण देखे दोसमेश मानव जनिक कारण और प्राकरति कारण नुट फिक बहांतका नेमान पर्मुण परिक्ष्ण खननन् अटनी भूमेगा जंग मि 갖 दोहन तरी प्राकरति यह आध कारणथे प्राकरति और दोस्तो आज बुकम के पार्टो में आज हम जो डोग कर्ति से 8 पर अधो जानेंगे आज पार्ठों में ऊपसे देख़ा है दोस्तो झाला मुंख्य किरिया थो ये हिंदमास्यागरिया और ये महदीप लिए इशे महाद्यव में ने जोस्तस है हम अभी रह रहे हैं भारत देश के और दोस्तों हिंद माहसागर में दोस्तों दो करें कि यह वाल यह दूप है और यह दूप कहलाता है सुमात्रा दूप और यह दूप कहलाता है दोस्तों जावा दूप सुमात्रा दूप और जावा दूप के बीच में स्ञंदा गरद सोव समांतरी पर ढाओं घर तैं में एक ऑंसे हताओ और उस सुन्दा गरद में दोस्तों एक और वे उसका नाम कराकाता करकाताओ तो सन्दा छो पर दोस्तों तीयम होता सिक दास्तों सभ समय दो आस्तीयाश इक है ना स्वाइन कारा वोस्तेया इस तिलुमत मधा करना गोर्वल्व दोस्तों। विक सेले के तासित क्वा है यह जो रेका 9 में दोस्तों करा करता हो तो आप समझ गए होंगे कि करिया कि ये करिया से भी दोस्तों करा कराता हो डियूपर आया यह समाथव डियूपर और ज्यावदियूपर उसके पीज में सुंदा गड़त में का करता हो द्यूप है स्टित अब जुआ करकाता हो ड्यूप के आश बाचेतरों में भुकम के जटके महसूस किये गहें जिससे आप समझ सकते हैं कि जुआरम के करिया से भी दूस्तों भुकम पानी की संभाव नहीं रहती है दूसरे है दोस्तों भूपटाल पर बरंसन करिया निया तो उसका प्योधारण देते जाहिए आपको में ये अफरीका महाधिप है थोरण अच्छा मैं जो अच्छे सी नहीं बना पर दोस्तों ये अफरीका महाधिप है और अफरीका कि दोस्तों यह क्या है यह महान भर्णस गाटी है यह दोस्तों यह महान भर्णस गाटी है दोस्तों सम्झाइक्ग दोस्तों यह माहाल अफ्रीयका में दोस्तों महाल बरंस्च क्लिया के उधारने के जब पर भ empattar ila के उधारने की उधारने महारण बरंस्च सब्सक्राइब के लिए। नियुक्त के लिए छोटता कि भूठ पार्सत ने की संभावन रहती है कि दोस्तो आप देख लिए हैं ज्वालमटी के लिए से और भूठ पार बंशर जंद के लिए ने किसे भुकम आने की संभावना रहती है अब दोस्तो प्लेट फिलेट निकी आंत्री प्लेटे दोस्तों उन में जो आंत्री प्लेटे हैं वह हैं गत्रीशील होती हैं उन अभी सारी गति अपसारी गति और संग्सी कति जब डो पलेटों की जब अभीुआति क्टि पेंगी तो उससे करेगी वुखम्प लिफसारी करिया करी तो उससे भी UKA पाजाता तैकिलर्वीटों विखम्प यसयदे प्लेटों === प्रत्यास्त पुन्य संचलन सिद्धान्त की खोज की थी दोस्तों इसमें बता है जो प्रेटे लजेली होती है तनाव के कारण दोस्तों तूट जाती है तनाव के बाद दोस्तों बुकम आ जाता है तो प्रत्यास्त पुना संचलन का उधारन है पांचा भू संतुलन की अवस्ता कि दोस्तों भूव संतुलन की अवस्ता मतलब कि आंत्रीक प्लेटों का संतुलन बिगरना उससे दोस्तों जब आंत्रीक प्लेटों का संतुलन बिगर जाता है तो उससे भी भुकम पाने की संभावन रहती किसे आंत्रीक प्लेटों के संतुलन के बिगरने के से दोस्तों जैस ये बुर संतुलान के अवस्ता का उधारन है तो दोस्तो प्लेट भी उरतने की परत्यास पुना संतुलान के अवस्ता के बारे में आपको समय आगया होगा आपर दोस्तु वक्यक एक परकार क्या हैं दोस्तों वक्यक के बहुसार अवस्ता होगान पर है कैप वक्यक्यक होड़ार ऑप्सकैंग मोल इस्द kontroll ऐदर फाद गया स्वि में फ्दल्श इस देगाद एंगत गया गयान ऑपकिछिए ओद्ब्र की इस्द्ब्र कारान के आदार होते हैं और वकम की उत्पत्ति के कारन के आधार पर चार परकार के होता है। और भुकम की इस्तिति के आदार पर दो परकार के बुकम है रुखतों परणों से भुकम मुल की इस्तिति के आदार पर तीन परकार के बुकम की इस्तिति के आदार पर चार परकार के और भुकम की इस्तिति के आदार पर दो परकार के उनमें से पहला है भुकम मुल्क की इस्तिति के आधार पर सामाने भुकम, दूसरा मंत्यवर्ती भुकम और तिसरा पाता दिये भुकम ये तीनों हैं दोस्तों भुकम मुल्क की इस्तिति के आधार पर सामाने भुकम क्या होता है दोस्तों ये धरातल है और दोस्तों धरातल से 50 किलोमेटर की गहराई पर अगर किसी भुकम का उद्गम होगा किसी भुकम का निर्वान होगा किसी भुकम का उद्गम होगा दोस्तों धरातल से 50 किलोमेटर की नीचे गहराई पर अगर किसी भुकम का उद्गम होगा तो उसे हम सामाने भुकम यह उसे समाने भुकंप कहेंगे, और दोस्तों, जहां भुकंप का निर्मान होता है, उस हिस्तान को भुकंप मूर खहते हैं, यह हम पहले पढ़ चुक है, और दोस्तों, जो समाने भुकंप है, यह कम विनास का रही होगा, क्या होगा दोस्तों जो सामानी भुकंप है यह कम विनास करेगा तो यह कम विनास करेगा तो आपको समझ में आगया होगा दूसरी तरफ चलते हैं दूसरे हैं मद्देवर्थी भुकंप क्या मद्देवर्थी भुकंप दोस्तों यह धरातल है और धरातल के नीचे 50 किलोमेटर से लेकर 250 किलोमेटर तक के बीच में जहां भी किसी भुकंप को उद्गम होगा तो उसे हम मद्देवर्थी भुकंप कहेंगे का कहेंगे धरातल के नीचे 50 किलोमेटर से लेकर 250 किलोमेटर तक 50 किलोमेटर के बीच में कहीं भी आकर भुकंप को उद्गम होगा तो उसे हम मद्देवर्थी भुकंप कहेंगे जहां भुकंप वह नियमान होता है बीच में भुकंप मुल कहलाता है आपको समझ में आगे होगा मद्देवर्थी भुकंप तीसरे है पातालिय भुकंप यह धरातर है और धरातर के नीचे 250 किलोमेटर से लेकर 750 किलोमेटर तक के बीच में जहां भी अगर भुकंप का उद्गम होगा तो उसे हम पातालिय भुकंप कहेंगे सब्सक्राइबzeug not 250-250 कि वीच में जहां भी अगर भुकंपका। उसे हम पातालिय भुकंप कहेंगे यह मर्दोस्तय बीच में नियार्मान होगा है सामाने भुकम, मत्यवर्थी भुकम और पाताले भुकम बहुत ही सरड टोपी गए भुकम के प्रकार में दोस्तों भुकम मुल्किस्तिते के आदार पर सामाने भुकम, मत्यवर्थी भुकम और पाताले भुकम थे इन तीनों भुकम्पों के बाले में हम पढ़ चुके हैं दोस्तों अब दूसरा था भुकम्प की उत्पत्ति के कारण के आदार पर चार परकार के भुकम्प होते हैं वो देख लेते हैं आगे हैं दोस्तों उत्पत्ति के कारणों के आदार पर जौ्ळान उंखी भुख़म। दूस्सा संतुलण मुख्मly की से संपीड़क जौरें ऐसंपीड़क पार्षिएं संतुलण मुख्में कि वख्म पहलेँ संपीड़क मुख्म या व्लान उन की दोस्तों की बुक्खम मुलक टीशरत तनाहन मुलक या रंस मुलक चोता संफिड के मुलक या वलन मुलक उत्पत्य की कार्मों के आदार पर च्यार प्रकार के बोठी सीटे minut आप झाला मुलक या वलन dal मुदक पहला जोरल की बोठम ये जोरल की किरिया के द्वार होता है किसके कार्ण होता है ज्वाला मुखी करिया के कार्ण होता है दोस्तों ज्वाला मुखी भुखंप जैसे हैं कराकाताव भुखंप और एटना भुखंप ये ज्वाला मुखी भुखंप के उधारन है आपको समय में आ गया होगा कि ज्वाला मुखी भुखंप ज्वाला मुख मुलक शंतुलन मुलक यह भू संतुलन की कारण होता है जिसमें है हिंद्यू कुस परवत भुकम या जो हम पढ़े थे और जो हिंद्यू कुस परवत भुकम पर यह भी हमने पढ़े थे तो है संतुलन मुलक का ही उधारन है तो आपको समझा आगया होगा संतुलन मुलक वह संतुलन के कारण होता है जिसमें हैं हिंद्यू कुस परवत भुकम तीसरा है तनाव मुलक या भरंस मुलक क्यों की किर्या के कार्ण होते हैं जिसके जुएद्णी फूपा बनण्स गाटी यह ब्रंशन किरिया के द्वारा होता है और इसके उधारे ने मान भंज गाटी और जुआणडी फूपा जुआणडी फूपा भंज तीसरा था तराव मुलक और बंश मुलक चोदह संपिड़क मुलक या वलन मुलक वलन के कारण यह होता है संपिड़क मुलक या वलन मुलक जो दोस्तों यह है वलन के कारण आता है और वलद परोगतों के सहरे आता है वलेट परोगतों आता है इौशन की पारोगतों के सहरे केलो सीम्ति कोई टाउट इननने अत्पत्ति के कांह आदार्त Hey दूपर अधोन बन Cordy करोन के कारण होता है तो यह तेक पत्ति के कारण Fish partner प्रकार प्रकार के बुकम पर दोसरा सागरी बुकम, इस्तिति के आदार पर दो परकार के बुकम पर पर है, पहला इस्तिति के आदार पर दो सागरी बुकम, इस्तिति के आदार पर दो परकार के बुकम पर है, पहला इस्तिति बुकम दूसरा सागरी बुकम, इस्तिति बुक और साग्रीबुकम को हम साग्रीए भुकम कहते हैं। में जब भुकम आता है तो उसी के कारण महासागरे लहरों की उत्पत्ति होती है जब भुकम दोस्तों सागरों महासागरों में आता है तो उसी के कारण महासागरे लहरों की उत्पत्ति होती है जिने हम सुनामी कहते हैं क्या करते हैं जिने हम दोस्तों सुनामी कहते हैं उसी स स्फपत आमोल हमां के माहा ष्ऑगरों दोस्तों आगे हम पढ़ेंगे उसके अधार के wow और यहां तक आपको समझ में आ गया होगा कोई डाउट यहां तक और दोस्तों मुझे पूरा विश्यास आपको समझ में आ गया होगा और दोस्तों आज के वीडियो यहीं समाप्त करते हैं दोस्तों आप आज आपको बताए हैं उनका जिवास करते रहिएगा तभी आपको याद हो पाएगा दोस्तों तो दोस्तों मिलते हैं भुकम के पार्ट 3 में भुकम के पार्ट 3 में दोस्तों तो दोस्तों जब तक भुकम वेश्टे और मज़े मिरें मिलते हैं अगरे वीडियो में तब तक लिए सबी दोस्तों को जय हिन जय बारत